मस्ते दोस्तों, मैं रवी फिचया एक बार फिर आपके लिए एक रोचक वार्ता लेके आया हूँ, वार्ता का शीरशक समोसा वाला दिनीश ने समोसा बेचने का बिजनीश स्टॉट किया जिस चगह बिजनीश स्टॉट किया उसकी के सामने एक बड़ी कमपनी थी उसी दिन राजेश ने वहाँ पे जोब स्टॉट की धीरे धीरे दोनों अच्छे दोस्त बन गए दस साल बाद राजेश का प्रोमोशन होते होते एक लाख तक पगार हो गई राजेश ने दिनेश को कहा तुम्हारे पास मैनेजमेंट का टेलेंट है तो तुम अच्छी जोब क्यों नहीं करते तब दिनेश हस्ते हुवे बोला जब मैने विजनीश स्टॉट किया तब मैं महीनी का एक हजार रुपे कमाता था और तुम दस हजार आज तुम एक लाख कमाते हो और में भी पर जब तुम रिटायर हो जावोंगे तब तुम्हारे संतान को वापस चीरों से सुरुवात करनी पड़ेगी जबकि मेरे संतान यहीं एक लाख से ही सरुवात करेंगे फिर राजेश क्या बोलता चुप चाप समोसा खाके चला गया बोध, दुसरों के सपने साकार करने में अपने टेलेंट इस्तेमाल करने के बजाए खुद के सपने साकार करने पे अपना टेलेंट का इस्तेमाल कीजिए धन्यवाद, जै श्री कृष्णा